दोस्तों आज की इस वीडियो लेक्चर में मैं आपके लिए फिरती एक बार लाई हूँ कुछ ऐसे सेंटेंसे जो कि हम अपनी डेली लाइफ में बोलते हैं इस वीडियो को सुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगी कि इसके पहले भी मैंने बहुत सारे डेली लाइफ में बोले जाने वाले सेंटेंसे के वीडियो सेयर किये हैं अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो आपसे रिक्वेस करूंगी कि आप उन वीडियो को भी जरूर देखें आपको वहां से भी कुछ न कुछ जरूर सीखने को मिलेगा इंग्लिस बोलने के लिए हमारे पास strong vocabularies की भी जोरत होती है कभी-कभी ऐसे होता है कि हम इंग्लिस में communication करते हैं बट हमारे पास एक right word नहीं होता है जिससे कि मैं अपने sentences को complete नहीं कर पाते हैं तो मैं daily life में बोले जाने वाले sentences के साथ-साथ vocabularies के भी वीडियो सेयर करती हूँ आप उन वीडियो को भी देख सकते हैं जो viewer मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं उनसे request करूंगी कि वो इस वीडियो को पूरा देखें अगर पूरा देखने के बाद अगर उनको इस वीडियो से कुछ नया सीखने को मिलता है तो इस वीडियो को like जरूर करें और अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe करके bell icon जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो के notification आपको मिलते रहें मेरी पूरी कोशिस रहती है कि मैं कम समय में आपको ज़्यादा से ज़्यादा चीज़े बता सकूँ और आप इन sentences को, इन vocabularies को अपने communication में यूज करें तो चलिए सुरू करते हैं आज के पहले sentence के साथ पहला sentence है स्याम एक सुखवादी दोस्त है स्याम is a fair weather friend नेक्स्ट है मैं तुमसे नराज हूँ I am honored with you नेक्स्ट है मैं तुम्हारी गलती से नराज हूँ I am honored to your mistake नेक्स्ट है रामु खुशी से बोल नहीं पाया रामु वोज स्पीचलेस with delight नेक्स्ट है वो काम में डुबा हुआ था He was swamped with work नेक्स्ट है वे ज्यादा काम से मर गए They died from overwork नेक्स्ट है तुम्हारे आसपास कौन है Who is around you नेक्स्ट है वो यही कही है He is somewhere around नेक्स्ट है होनी को कौन टा सकता है Who can change the destiny नेक्स्ट है नेक्स्ट सेंटेंस है यह मेरी खून पसीने की कमाई है This is my heart on money नेक्स्ट है जो हो गया उसे भूल जाओ Let bygones be bygones नेक्स्ट है कम से कम अपने वादों को पूरा करो At least walk the talk नेक्स्ट है वो सक्के दायरे में नहीं है He is our suspicion नेक्स्ट है मेरी बजाय वो तुम्हें ज्यादा पसंद करती है She prefers you over me नेक्स्ट है आसमान बादलों से घिरा हुआ था The sky was overcast नेक्स्ट है तुम्हारी उम्र कम है You are under age नेक्स्ट है तुम्हारी उम्र जादा है You are over age नेक्स्ट है कोई तुम पर जादू टोना कर दिया है Someone put a wami on you नेक्स्ट है चादर जाड़ दो Flick the bed seat नेक्स्ट है तुम मेरी आग के तारे हो You are apple of my eyes नेक्स्ट है चीना जपड़ी मत करो Don't touch all नेक्स्ट है वो उसकी खाल उधेर देगा He will beat him black and blue नेक्स्ट है वो अपने फैसले पर द्रिड़ती She was firm on her decision ये थे कुछ ऐसे sentences जो कि हम अपनी daily life में बोलते हैं I hope कि आपको इस वीडियो को देखने के बाद कुछ नया जरूर सीखने को मिला होगा अगर आपको कुछ नया सीखने को मिला है तो इस वीडियो को like जरूर करें और अगर चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe करके bell icon चरूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो के notification आपको मिलते रहें अगर आप इन सारे sentences को पढ़ना चाते हैं तो इस वीडियो के description box में मैंने blog का link share किया है आप उस link पे जा करके इन सारे sentences को पढ़ सकते हैं तो तब तक टाक्टिस करते रहें thank you so much